अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ you. तो साथियों कैसे आप सब लोग? जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि हमारी जो SSC GD के लिए एमसीक्यू की सीरीज चल रही है, जो हम प्रीवियस ईयर्स के एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं, आज हम उसी का डे नाइन डिस्कस करने वाले हैं। आप सब लोगों को पता है कि दो तीन दिन से क्लास नहीं हुई। जैसा कि आपको पता है कि मैंने आपको कहा था कि यहाँ पे अग्निवीर के लिए और SSC GD के लिए एट ए टाइम रेगुलरली मैं क्लास नहीं ला पाऊंगा। पिछले दो दिनों से हमारी अग्निवीर की क्लास चल रही थी, लेकिन अब यहाँ पे हम SSC GD की एक दो क्लासेस लेंगे। तो मैंने आपको पहले भी कहा था कि इस दिसंबर के मंथ में थोड़ा बहुत बिजी हूँ, लेकिन आप सब लोगों को टेंशन नहीं लेनी है। आपके एग्जाम से पहले पहले मैं पूरी कोशिश करूंगा मेरे पास जो हंड्रेड पेपर्स हैं वो मैं आपके सामने लाऊं। तो एक दो दिन से क्लास नहीं हुई, लेकिन चिंता नहीं करनी है आपको। आज हम वो दो दिन, जो दो दिन हमारे मिस हुए वो भी हम इसी के साथ इंक्लूड करेंगे। That mean आज का जो हमारा पेपर है इसमें हम वही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि 9 दिसंबर 2021 को पूछे गए हैं शिफ्ट वन, शिफ्ट टू और शिफ्ट थ्री में, यानी कि तीनों शिफ्ट मैंने इंक्लूड किए हैं एक ही वीडियो में। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा आप सब लोगों के लिए। यहाँ पे आप सब लोगों को अपना स्कोर जो है नोट करते जाना है। देखते हैं कि आप सब लोग कितने क्वेश्चन सही कर पाओगे। अपना स्कोर नोट करना ना भूले, वीडियो के एंड में कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर मेंशन करना ना भूले। तो चलिए बढ़ते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ। यहां पे आप देख सकते हो, India's first exclusive private jet thermal was inaugurated in September 17 2020 in. देखिए सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लें, जो इंडिया का पहला एक्सक्लूसिव प्राइवेट जेट थर्मल था वो कब इनॉग्रेट किया गया? 17 सितंबर 2020 को इनॉग्रेट किया गया। लेकिन कहां पे? दिल्ली, चेन्नई, गोवा या मुंबई। तो यहां पे आपको अच्छी तरह से नोट डाउन कर लेना है। A part that is Goa हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which of the following is not a feature of soil. आपको बताना है कि इनमें से जो है सॉइल का फ्यूचर कौन सा नहीं है, ठीक है ना, इनमें से जो फीचर है सॉइल का कौन सा नहीं है। देखिए यहां पे कुछ मेंशन किया गया है, it covers the surface of earth. देखिए अगर मैं इसकी बात करूं तो ये भी जो सही है, ये भी जो फीचर है सॉइल का। इसके बाद आप देख सकते हो it is a thin layer of granary substance, ये भी सही है। It is made of minerals, ये भी सही है। It is made of inorganic substance, ये सही नहीं है। तो यहां पे हमारा डी पार्ट राइट आंसर होगा। That mean ये जो है इसका फीचर नहीं है, बाकी के तीन जो है सॉइल के फीचर है, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। तो इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that is question number three की तरफ हम आ जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो the Mahajan commission report 2020 is related to the border issue of. तो आपको बताना है जो महाजन, सबसे पहले आपको ये नोट डाउन करना है जो महाजन रिपोर्ट कमीशन है ये किसके रिलेटेड है, किस बॉर्डर के इश्यू के रिलेटेड है, यही आपको बताना है। ये कौन सा रिपोर्ट है, महाजन कमीशन रिपोर्ट 2020।
ये आपको बताना है किस बॉर्डर के इश्यू के रिलेटेड है। Kerala, Tamil Nadu and Karnataka, Orissa, Telangana and Andhra Pradesh, Karnataka, Kerala and Maharashtra या नन ऑफ these. तो यहाँ पे आपको अच्छी तरह से नोट डाउन कर लेना है। It is related to the border issue of Karnataka, Kerala and Maharashtra, that mean C part हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट्स क्वेश्चन नंबर 4 पे हम आ जाते हैं। Who among the following associated with third Anglo Mysore war and introduction of civil services in India. तो इसका संबंध इसमें से जो है थर्ड एंग्लो वार का संबंध किसके साथ है, और साथ ही साथ ही के साथ इसी के साथ जिसके जरिए सिविल सर्विस इनॉग्रेट की गई थी, इसका इंट्रोडक्शन यहाँ पे हुआ था। Lord Cornwallis, Lord Hasting, Lord William या नन ऑफ these. तो यहाँ पे आपको ए पार्ट याद रख लेना है, that is Lord Cornwallis, A part हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट्स क्वेश्चन नंबर 5 पे। Who among the following ruler propounded a new way of religion called Deen Ilahi. तो आपको बताना है कि इनमें से जो है वो कौन सा रूलर है जिसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया दीन इलाही। तो दीन इलाही ये एक रिलीजन है, आपने इंडियन हिस्ट्री अच्छी तरह से पढ़ी होगी। तो किसके द्वारा जो है दीन इलाही प्रपोंडेड किया गया या आप कह सकते हो कि इंट्रोड्यूस किया गया, शाहजहां, अकबर, जहांगीर या नन ऑफ these. तो यहाँ पे A sorry B part that is Akbar हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 6। The Mahamagam festival is celebrated once every year, sorry यहाँ पे once in every 12 years in. देखिए यहाँ पे आपको ये नोट डाउन कर लें, जो फेस्टिवल है महामंगम, ठीक है ना, तो ये जो है 12 साल में एक बार सेलिब्रेट किया जाता है। कहां पे सेलिब्रेट किया जाता है वो आपको बताना है, गोवा, बिहार, तमिलनाडु या नागालैंड। तो यहां पे अगर मैं बात करूं तमिलनाडु की, दैट is C part हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, seventy fourth amendment act 1992 of the constitution of India related to. तो आपको बताना है जो सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 1992 है इसका संबंध किसके साथ है, citizenship, municipalities, the fundamental duties या नन ऑफ these. तो यहां पे B part that is municipalities हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 8। Shantaram is a novel written by. तो देखिए आपको नोट डाउन कर लीजिए, जो शांताराम है ये क्या है, एक नॉवल है। आपको बताना है कि ये किसके द्वारा लिखी गई है, David Robert, S C Nath, M K Mathur या नन ऑफ these. तो यहां पे आपको अच्छी तरह से नोट डाउन कर लेना है, A part that is David Robert इसका राइट आंसर होगा, ये आप अच्छी तरह से नोट डाउन कर लेना।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number nine, dash was the first women governor of Goa. आपको बताना है कि इनमें से जो है पहली महिला गवर्नर गोवा की कौन सी रह चुकी है, सरला, मृदुला सिंह, पूजा कुमारी या नन ऑफ these. तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ मृदुला सिन्हा, ठीक है ना, सिंह नहीं है सिन्हा है, मृदुला सिन्हा जो है गोवा की पहली वुमेन गवर्नर रह चुकी है, आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number ten, Vishwanath Anand was the first recipient of dash in 1991-1992। यानी कि क्वेश्चन इस तरह से आपको नोट डाउन कर लेना है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड विश्वनाथ आनंद ऐसे पहले थे जिसको ये क्या हुआ, ये अवार्ड जो है जिसे दिया गया। कौन सा अवार्ड? राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड। किस टाइम पीरियड में? 1991 से लेकर 1992, इसी टाइम पीरियड के बीच में जो है राजीव राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड सबसे पहले किसको दिया गया? विश्वनाथ आनंद को दिया गया। ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 11, in which year Hunter commission appointed by Lord Ripon. देखिए सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लेना है, यहां से एक ही क्वेश्चन से आपके दो क्वेश्चन बन रहे हैं। ये जो हंटर कमीशन है ये किसके द्वारा अपॉइंट किया गया है? लॉर्ड रिपन के द्वारा अपॉइंट किया गया है। कब किया गया है, डेट आपको बताना है, 1881, 1981, 1882 या 1982। तो यहाँ पे सी पार्ट that is 1882 हमारा राइट आंसर होगा। यानी कि जो हंटर कमीशन है जो कि लॉर्ड रिपन के द्वारा अपॉइंट किया गया, कब? 1882 में किया गया। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, the Mauryan dynasty ruled over Magadha after. तो यहां पे आपको बताना है जो मौर्यन डायनास्टी थी इसने मगधा पे रूल किया, लेकिन आपको बताना है कि इससे पहले कौन यहां पे कौन सी डायनास्टी रूल कर रही थी, यानी कि मौर्य डायनास्टी किस डायनास्टी के बाद मगधा पे रूल करने लगी, Nanda dynasty, Gupta dynasty, Shunga dynasty या यहां पे कौन सा है, यहां पे नन ऑफ these है। तो यहां पे अगर मैं नंदा डायनास्टी की बात करूं, ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा, यानी कि नंदा डायनास्टी के बाद मगधा पे मौर्यन का रूल हुआ, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Karni Mata temple in Rajasthan is famous for. सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लीजिए, जो करनी माता टेम्पल है इसकी लोकेशन कहां पे, राजस्थान में इसकी लोकेशन है। तो ये किसके लिए फेमस है, मंकीज, स्नैक्स, रैट्स या नन ऑफ these. तो यहाँ पे C part that is rats हमारा राइट आंसर होगा। तो इस कोई जो है एक बार यूट्यूब पे सर्च मार देना, इसके रिगार्डिंग बहुत सारे जो है इंटरेस्टिंग फैक्टर्स है जो जान के आपको हैरानी होगी। तो एक बार जो है ये करनी माता टेम्पल यूट्यूब पे देख लेना, इसका पूरा वीडियो देख लेना, जो है इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स नोट डाउन आप कर लेना, आपको पता चल जाएंगे।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Umananda is dash dash in Assam. तो यहाँ पे देखिए अगर मैं उमानंदा की बात करूं, सबसे पहले आपको नोट डाउन कर लेना इसकी लोकेशन कहाँ पे है, आसाम में है। लेकिन ये जो उमानंदा है ये क्या है, क्या ये एक रिवर है, वैली है, लेक है या आइलैंड है? तो अगर मैं उमानंदा की बात करूं, ये एक आइलैंड है जिसकी लोकेशन आसाम में है, तो ये आपको अच्छी तरह से नोट डाउन कर लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number five, which of the following tribes was defeated by the famous general of Akbar Raja Mansingh in 1591। तो अगर मैं यहां पे बात करूं राजा मानसिंह की, तो इसके द्वारा इनमें से किस ट्राइब को डिफीट किया गया? Chero tribe, Lohra tribe, Mundi tribe या नन ऑफ these. तो यहां पे अगर मैं छेरो ट्राइब की बात करूं, इस ट्राइब को जो है राजा। तो देखिए इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, finance minister Nirmala Sitharaman presented her dash budget in 2021। देखिए आपको ये बताना है जो 2021 में बजट पेश की गई उसकी काउंटिंग क्या थी, क्या वो पहली बजट थी, तीसरी बजट थी, चौथी बजट थी या इनमें से कोई भी नहीं। तो आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है जो 2021 में बजट पेश की गई वो तीसरी बजट थी, दैट इज बी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 14, Novak is a professional tennis player from. आपको बताना जो नोवेक है ये एक प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर है, आपको बताना है कि ये किस कहां से बिलोंग करते हैं, स्पेन, स्वीडन, सर्बिया या नन ऑफ दीज। तो यहां पे अगर मैं सी पार्ट की बात करूं दैट इज सर्बिया हमारा राइट आंसर होगा, ये आपको अच्छी तरह से याद रख लेना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 18, in which year was the Tata iron and steel company incorporated. सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लेना है TISCO, इसकी फुल फॉर्म क्या है, Tata iron steel sorry Tata iron and steel company जो है TISCO को कहते हैं, ये जो है इसकी शॉर्ट फॉर्म है। और आपको बताना है इससे इनकॉर्पोरेट कब किया गया, 1907 में, 1951 में, 1952 में या नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे ए पार्ट दैट इज 1907 हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 19, who among the following lived in India during the rule of Mughal emperor Akbar. आपको बताना है कि इनमें से जो है उस समय कौन इंडिया में रहते थे जब यहाँ पे मुगल का शासन चल रहा था, मुगल अकबर का शासन चल रहा था, ठीक है ना, मुगल एम्पायर अकबर का शासन चल रहा था। अमीर खुसरो, अब्दुल रहमान खान खानान या गयासुद्दीन बलबन या नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या होगा, Ghiyasuddin Balban, that is C part हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए next question, in which of the following state the famous Tawang monastery located. तो ये जो तवांग मोनेस्ट्री है इसकी लोकेशन आपसे पूछी गई, इसकी लोकेशन कहां पे है, आसाम, सिक्किम, आंध्र प्रदेश या अरुणाचल प्रदेश। तो यहां पे अगर मैं बात करूं डी पार्ट की, दैट इज अरुणाचल प्रदेश हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 21, in which of the following state Thoseghar waterfall is located. तो जो थोसगर वाटरफॉल है आपको बताना है इसकी लोकेशन कहां पे है, मध्य प्रदेश, ओडिशा, कर्नाटका या महाराष्ट्र। तो यहाँ पे D part that is Maharashtra हमारा राइट आंसर होगा।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 22, who among the following invented the induction motor. तो इंडक्शन मोटर की खोज किसके द्वारा की गई? Franklin, Nikola Tesla, John L Albert या नन ऑफ these. तो यहाँ पे निकोला टेस्ला की अगर मैं बात करूं दैट इज बी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, what was the famous theme of the world toilet day 2020। देखिए सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लेना है, जो वर्ल्ड टॉयलेट डे है उसे कब सेलिब्रेट किया जाता है? 19 नवंबर को इसे सेलिब्रेट किया जाता है। लेकिन आपको ये बताना है जो 2020 में वर्ल्ड टॉयलेट डे सेलिब्रेट किया गया उसका थीम क्या था? Sustainable sanitation and climate change, toilets for all, sanitation या नन ऑफ दीज। तो यहां पे अगर मैं बात करूं sustainable sanitation and climate change, ये जो था वर्ल्ड टॉयलेट डे 2020 का थीम था। लेकिन आपके लिए मैं क्वेश्चन रख रहा हूं, आपको बताना है जब हर साल 19 नवंबर को वर्ल्ड टॉयलेट डे सेलिब्रेट किया जाता है तो इस साल जब इसे सेलिब्रेट किया गया तो इसका थीम क्या था? That mean world toilet day 2021 का, सॉरी 2022 का थीम आपको बताना है, इसका थीम क्या था, ठीक है ना, ये आप बता देना। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 24, who among of the following discover the theory of evolution. आपको बताना जो थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन है वो किसके द्वारा डिस्कवर की गई है? Marie Curie, Charles Robert Darwin, Albert या नन ऑफ दिस। सबने तो सुना होगा theory of evolution Charles sorry Charles Robert Darwin के द्वारा जो है दी गई, या डार्विन आप इन शॉर्ट में कह सकते हो, कभी कभार डार्विन भी ऑप्शन में हो सकता है। इसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे, India celebrated world biofuel day in dash 2000। चलो यहाँ पे आपको बताना है कि जो वर्ल्ड बायोफ्यूल डे है उसे किस महीने में सेलिब्रेट किया जाता है, इस तरह से आपको बताना है, जुलाई, अगस्त, मई या अक्टूबर। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं 2020 में जो वर्ल्ड बायोफ्यूल डे सेलिब्रेट किया गया वो कब किया गया? अगस्त में सेलिब्रेट किया गया, दैट इज बी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए next question, who won the rugby world cup 2019। तो जो रग्बी वर्ल्ड कप 2019 है ये किसने जीता? फ्रांस, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका या नन ऑफ दीज। देखिए अगर मैं रग्बी 2029 की बात करूं तो ये साउथ अफ्रीका ने जीता था, दैट इज सी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। और आपके लिए मैं क्वेश्चन रख रहा हूं, आपको मुझे बताना है जो रग्बी है इसमें टोटल नंबर ऑफ प्लेयर्स कितने होते हैं, कमेंट बॉक्स में इसका आंसर आपको करना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Bara Imam Bara monument is located at. Most important question है, आपको बताना जो बारह इमाम बारा है इसकी लोकेशन कहां पे है? दिल्ली, आसाम, लखनऊ या नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे अगर मैं लखनऊ की बात करूं दैट इज सी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। और गूगल पे सर्च कर देना है बारह इमाम बारा क्या है, इसके रिगार्डिंग कुछ अदर फैक्टर्स भी नोट डाउन कर लेना, इंपॉर्टेंट रह सकते हैं।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which of the following university was the recipient of the Maulana Abul Kalam Azad trophy in the year 2020। आपको बताना है इनमें से वो कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसे 2020 का अवार्ड दिया गया मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी, ये किसे मिल, आ, मिली है 2020 की, ठीक है ना। Punjab university Chandigarh, Guru Nanak Dev university Amritsar, Punjab agriculture university Ludhiana या नन ऑफ these. तो यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर होगा पंजाब यूनिवर्सिटी को ही दिया गया है, ये आप अच्छी तरह से याद रख लेना, ठीक है ना। तो इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 29। In which of the following year was the ninth guru of Sikhs Shri Guru Tegh Bahadur executed by Aurangzeb. देखिए ये सबको पता होगा, हिस्ट्री आपने अच्छी तरह से पढ़ी होगी। जो नाइन्थ गुरु थे सिक्स के, वो कौन थे? वो थे श्री गुरु तेज बहादुर। तो इसे जो है औरंगजेब के द्वारा एक्सिक्यूट किया गया था, लेकिन कब किया गया था डेट आपको बताना है, 1964, 1865, 1675 या नन ऑफ these. तो यहाँ पे अगर मैं सी पार्ट की बात करूं 1675 इसका राइट आंसर होगा। देखिए my dear friends, यहाँ पे जो एसएससी का पैटर्न आप देख रहे हो, इसके जो क्वेश्चंस आप देख रहे हो, तो यहाँ पे डीप पूछे जाते हैं। तो आप सबसे मैं विनती करता हूँ जितना आपसे हो सके कंसेप्चुअल पढ़ो, थ्योरेटिकल पढ़ो, पॉइंट्स को समझो। यहाँ पे देखो क्या पूछा जा रहा है, हिस्ट्री से देखो क्वेश्चन क्या आया है। यहाँ पे ये तो पता होगा कि औरंगजेब के द्वारा जो है इस गुरु को एक्सिक्यूट किया गया है, लेकिन यहाँ पे आप देख देख सकते हो कितना डीप पूछा गया, इसकी डेट पूछी गई है, कब किया गया। तो इसके लिए कॉन्सेप्ट क्लियर होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और यहाँ पे जो SSC GD है इसका पैटर्न जो है बहुत ही टफ, यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही डीप पूछा जा रहा है। इसलिए आप क्या करना है, आपको डीपली पढ़ना है, अच्छी तरह से पढ़ना है। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 30, which of the following is not a characteristics of a sound wave. आपको बताना है कि इनमें से साउंड वेव का कैरेक्टरिस्टिक कौन सा नहीं है, मैकेनिकल, लॉन्गिट्यूडनल, प्रोग्रेसिव या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक। तो यहाँ पे अगर मैं डी पार्ट की बात करूं that is electromagnetic हमारा राइट आंसर होगा। तो क्वेश्चन नंबर 31 पढ़ने से पहले आप सबसे छोटी सी विनती है, जितने भी चैनल पे नए हैं अभी तक Jkp Smart को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब लोग Jkp Smart को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आपकी अपनी चैनल है। यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छी तरह से प्रिपरेशन करवाई जाएगी, आपको बहुत ही अच्छी हेल्प प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो अगर आप चाहते हो कि इन फ्यूचर आप इसके वीडियोस देख पाओ या जो कुछ भी इंपॉर्टेंट अपडेट आएगी या इसी तरह से जो क्वेश्चंस आएंगे आप उनको मिस ना करो, तो आपको चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करके रखना है, साथ साथ बेल आइकन पे आपको प्रेस करना है। उससे क्या होगा, जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। प्लस आपको क्या करना है, प्ले लिस्ट जरूर चेक कर लेना, वहां पे बहुत कुछ पड़ा हुआ है। जितने भी हमने आज तक शिफ्ट्स किए हैं, हम शिफ्ट वाइज चल रहे हैं, तो वो पिछ, पिछले शिफ्ट्स भी जरूर देख लेना, उन्हें मिस मत करना, आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो जिसने पिछले वीडियो नहीं देखी, पुराने वीडियो नहीं देखे, सीरीज वाइज आपको मिल जाएंगे। प्ले लिस्ट एक बार जरूर चेक कर लेना, SSC GD class के नाम से आपको प्ले लिस्ट मिल जाएगा, वो एक बार जरूर चेक कर लेना।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट्स क्वेश्चन नंबर 31 पे हम आ जाते हैं। Which city held 2021 summer para Olympic from 24 August from 24 August to fifth August fifth September. देखिए सबसे पहले आपको ये नोट डाउन कर लेना है जो uh, 2021 का समर पैरा ओलंपिक चला वो कहां से कहां तक चला, 24 अगस्त से 5 सितंबर तक चला। तो आपको बताना है कि ये कहां पे हुआ था, टोक्यो में, बीजिंग में, चाइना में या इनमें से कहीं नहीं। तो यहां पे अगर मैं बात करूं टोक्यो की, दैट इज ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, which of the following is also called vitamin B two. आपको बताना है कि इनमें से विटामिन बी टू के नाम से किसे जाना जाता है, राइबोफ्लेविन, थायमिन, साइनोकोबालामिन या नन ऑफ दीज। तो अगर मैं विटामिन बी टू की बात करूं तो राइबोफ्लेविन को कहते हैं, दैट इज दैट इज इसका साइंटिफिक नेम भी आप कह सकते हो, ठीक है ना। तो विटामिन बी टू को जो है राइबोफ्लेविन के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 33 पे, who among the following won the Booker Prize 2020। तो 2020 का बुकर प्राइज किसे दिया गया है, डोगलस, एल्बर्ट, एस सी बोस या नन ऑफ दीज। तो यहां पे अगर मैं डोगलस की बात करूं दैट इज ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और हमारे आखिरी नंबर क्वेश्चन पे, which island country in the Arabian Sea is a neighbour of India. आपको बताना है कि इनमें से वो कौन सी आइलैंड कंट्री है अरबियन सी की जो कि नाइबर है किसकी, जो कि हमसाया है किसकी, इंडिया की। श्रीलंका, मालदीव्स, इंडोनेशिया या नन ऑफ दीज। तो यहाँ पे B part that is Maldives हमारा राइट आंसर होगा। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। जितने भी लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Jkp Smart आपकी अपनी चैनल है, चैनल को सपोर्ट लाजमी करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना। और इससे पहला वाला शिफ्ट अगर आपने नहीं देखा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्हें मिस मत करना। आपके स्क्रीन पर जो वीडियो शो हो रहा है एक बार क्लिक करके पूरा वीडियो जरूर देखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।